बच्चों, आगे है फलम। एक वचन में फलम क्या है? एक फल। फले, द्विवचन में फले क्या है? दो फल। और फलानी बहुवचन में फलानी क्या है? तीन या तीन से ज़्यादा फल। इससे आगे है कि किसी भी शब्द में यदि री र हलंत के साथ या श हलंत के साथ आए और इसके बाद न आए, न भी हलंत के साथ है, इसका अर्थ है कि ये सभी व्यंजन, ये सभी वर्ण आधे हैं, तो न हलंत को न कर दिया जाता है। इसका अर्थ है, देखो जैसे कि किसी शब्द में री आ जाए, र आ जाए, श आ जाए, तो हमारा देखो जो हमारा बहुवचन होता है उसमें अंत में क्या है? न। तो ये जो न है, ये न के बजाय क्या हो जाता है? ण हो जाता है। जैसे आमराणी, देखो यहाँ पे माँ, माँ के नीचे र है, आधा र है, तो आमराणी, पत्राणी, वस्त्राणी, मित्राणी आदि। अब हम नपुंसकलिंग में फल पढ़ेंगे। सबसे पहले है आम्रम। आम्रम का अर्थ होता है आम। एक वचन में है तो क्या आएगा? एक आम। इसके बाद है आम्रे। देखो शब्द के साथ एक ही मात्रा है, द्विवचन में है आम्रे, तो दो आम। आगे है आमराणी। आमराणी का अर्थ क्या है? तीन या तीन से ज़्यादा आम। आगे है नारिकेलम। नारिकेलम का अर्थ होता है नारियल। एक वचन में है तो एक नारियल। आगे है नारिकेले। नारिकेले का अर्थ होता है दो नारियल। नारिकेलानी, तीन या तीन से ज़्यादा नारियल। आगे है दाड़िमम। दाड़िमम का अर्थ होता है अनार। एक अनार, दाढ़ी में दो अनार, और दाढ़ी मानी तीन या तीन से ज़्यादा अनार। जम्बू फलम। जम्बू फलम का अर्थ होता है जामुन, तो एक वचन में है एक जामुन। जम्बू फले, दो जामुन। आगे है जम्बू फलानी, तीन या तीन से ज़्यादा जामुन। इसके आगे है अमृत फलम। अमृत फलम का क्या अर्थ होता है? अमरूद। अमृत फलम क्या होता है? अमरूद। एक वचन में क्या होगा? एक अमरूद। इसके बाद है अमृत फले।
दो अमरूद। अमृत फलानी तीन या तीन से ज़्यादा अमरूद। बच्चों, अब हम वस्तुओं के नाम पढ़ेंगे। पहले है चक्रम, एक पहिया। चक्र का अर्थ होता है पहिया और एक वचन में है तो एक पहिया। चक्रम एक पहिया। चक्रे द्विवचन में है, एक ही मात्रा भी है तो दो पहिए। अब है चक्राणी। चक्राणी का अर्थ होता है तीन या तीन से ज़्यादा पहिए। अब है चलचित्रम। चलचित्रम का अर्थ होता है सिनेमा। सिनेमा का अर्थ है एक सिनेमा। चलचित्रम का क्या अर्थ होगा? एक सिनेमा। चलचित्रे दो सिनेमा। चलचित्राणी तीन या तीन से ज़्यादा सिनेमा। इसके आगे है दूरदर्शनम। दूरदर्शनम का अर्थ होता है एक टेलीविज़न। दूरदर्शने दो टेलीविज़न और दूरदर्शनानि तीन या तीन से ज़्यादा टेलीविज़न।